Hello everyone, Geo Concepts नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम BA Pass 1st Semester के भूगोल पाठ्यक्रम अर्थात Geography के सिलेबस पर विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। BA Pass 1st Semester के Geography Syllabus के अंतर्गत आप दो पेपर पढ़ेंगे, जिसमें पहला पेपर है थ्योरी पेपर और दूसरा पेपर है Practical Paper. थ्योरी पेपर के अंतर्गत आप भारत का भूगोल अर्थात Geography ऑफ इंडिया को पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत आप भारत के भौतिक पर्यावरण तथा मानवीय पर्यावरण के विभिन्न तत्वों के वितरण, उनके विस्तार और उनकी विशेषताओं को विस्तार पूर्वक जानेंगे। और दूसरा पेपर अर्थात Practical Paper, जिसका नाम है मानचित्र और मापक, इसके अंतर्गत आप मानचित्र क्या होता है, वो कितने प्रकार के होते हैं, मानचित्र बनाने के लिए मापक किस प्रकार इस्तेमाल किया जाता है, मापक को कितने प्रकार से प्रदर्शित किया जाता है, मापक के विभिन्न प्रकार तथा मानचित्र को छोटा करना, बड़ा करना आदि के बारे में विस्तार पूर्वक जानेंगे। इस पेपर में अंकों का वितरण इस प्रकार है। इंटरनल असेसमेंट के लिए 15 Marks हैं, जिसके अंतर्गत आपको असाइनमेंट्स, टेस्ट और क्लास में आपकी उपस्थिति, इसके आधार पर आपको अंक प्रदान किए जाते हैं और इसके लिए मैक्सिमम Marks 15 हैं। प्रैक्टिकल एग्ज़ाम और प्रैक्टिकल फाइल के लिए कुल 25 Marks हैं, जिसके अंतर्गत आपको एक प्रैक्टिकल फाइल बनानी होती है और सेमेस्टर के अंत में प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देना होता है और उसके बाद एक वाइवा होता है। ये तीनों चीज़ मिला के कुल 25 Marks आपको दिए जाते हैं। और सेमेस्टर के अंत में थ्योरी पेपर का एग्ज़ाम होता है, जिसके कुल Marks 60 होते हैं। इस प्रकार आपको कुल 100 Marks में से इंटरनल असेसमेंट में 15, प्रैक्टिकल एग्ज़ाम और फाइल के लिए 25 Marks और एंड सेम एग्ज़ाम के लिए 60 Marks प्रदान किए जाते हैं। सेमेस्टर के अंत में होने वाले थ्योरी पेपर का एग्ज़ाम कुल 60 Marks का होता है, जिसमें आपको 9 प्रश्न दिए जाते हैं और, और उनमें से आपको 5 प्रश्न हल करने होते हैं। चूँकि आपका सिलेबस 4 इकाइयों में बटा हुआ है, प्रत्येक इकाई से परीक्षा में 2 प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रत्येक इकाई से आपको एक प्रश्न करना अनिवार्य होता है और 9वां प्रश्न सभी यूनिट्स पर आधारित होता है, जो कि अनिवार्य रूप से करना होता है। तो आइए प्रत्येक इकाई के अंतर्गत आने वाले विभिन्न पाठों के अंतर्गत आप किन-किन विषयों पर जानकारी हासिल करेंगे या सीखेंगे, उस पर विस्तार से चर्चा करते हैं। Unit-1 का पहला चैप्टर है अवस्थिति विन्यास। इस चैप्टर के अंतर्गत हम भारत की स्थिति, उसका विस्तार, उसके पड़ोसी देश तथा हिंद महासागर में भारत की सामरिक स्थिति पर चर्चा की जाएगी। Unit-1 का दूसरा चैप्टर है धरातल, जिसके अंतर्गत हम भारत के धरातलीय विभाजन पर चर्चा करेंगे, जिसमें हिमालय पर्वत, उत्तर का विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, तटीय मैदान और भारतीय द्वीप समूह की स्थिति, विस्तार, उनकी विशेषताएं आदि पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। इस यूनिट का तीसरा चैप्टर है अपवाह तंत्र, जिसके अंतर्गत हम हिमालय से निकलने वाली नदियां तथा प्रायद्वीपीय भारत से निकलने वाली नदियों के उद्गम स्थान, उनकी लंबाई, उनका विस्तार, प्रवाह क्षेत्र आदि पर विस्तृत चर्चा करेंगे। पहली इकाई का चौथा चैप्टर है जलवायु, जिसके अंतर्गत हम भारतीय जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक, इसकी विशेषताएं, मानसून पवनें, उनकी उपस्थिति से संबंधित विभिन्न परंपरागत तथा आधुनिक सिद्धांतों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही साथ भारत में पाए जाने वाले विभिन्न जलवायु प्रदेशों पर भी विस्तृत चर्चा होगी। इस इकाई का पांचवा चैप्टर है मृदा या मिट्टियां, जिसके अंतर्गत हम भारत में पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की मिट्टियों के गुणदोष, उनकी विशेषताएं और उनके विस्तार पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इस इकाई का अगला चैप्टर है प्राकृतिक वनस्पति व प्राकृतिक आपदाएं एवं संकट। इन चैप्टर के अंतर्गत हम भारत में पाए जाने वाले वनों का विस्तार, उनका वर्गीकरण, वनों को होने वाली विभिन्न समस्याएं तथा उनके संरक्षण के विभिन्न उपायों पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ भारत में आने वाली विभिन्न प्राकृतिक आपदाएं जैसे भूकंप, सुनामी, चक्रवात, बाढ़, सूखा, भूस्खलन, हिमस्खलन आदि के कारण, प्रभाव और इनसे बचाव के विभिन्न उपायों पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे। इस इकाई के इन सभी चैप्टरों से परीक्षा में दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको एक प्रश्न का हल करना अनिवार्य होगा। Unit-2 का पहला चैप्टर है जनसंख्या के घनत्व, वितरण, वृद्धि और संगठन। इस चैप्टर के अंतर्गत हम भारत की जनसंख्या के आकार, उसका घनत्व, जनसंख्या वितरण और वृद्धि पर विस्तार से चर्चा करेंगे। साथ ही साथ नगरीकरण, साक्षरता, रोजगार, धर्म, भाषा आदि के आधार पर भारत की जो जनसंख्या है उसका संगठन किस प्रकार का है, इस पर भी हम प्रकाश डालेंगे। Unit-2 का दूसरा चैप्टर है प्रवास या माइग्रेशन। इस चैप्टर के अंतर्गत हम प्रवास का अर्थ, उसका प्रकार और प्रवास के क्या कारण हैं और उनके प्रभावों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। Unit-2 का तीसरा चैप्टर है मानवीय बस्तियों के प्रकार और नगरीकरण। इस चैप्टर के अंतर्गत हम भारत में पाई जाने वाली ग्रामीण बस्तियों के प्रकार, उनके प्रतिरूप तथा वितरण को जानेंगे और साथ ही साथ भारत के नगरों की परिभाषा, नगरीकरण की प्रवृत्ति, नगरों के वर्गीकरण आदि पर भी विस्तार से चर्चा की जाएगी। Unit-2 के इन तीन चैप्टरों से परीक्षा में दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको एक प्रश्न करना अनिवार्य होगा। Unit-3, इसका पहला चैप्टर है भूमि संसाधन। इस चैप्टर के अंतर्गत हम भारत में उपलब्ध कृषि भूमि, वन भूमि, बंजर भूमि, परती भूमि आदि प्रकार की भूमियों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। Unit-3 का दूसरा चैप्टर है सिंचाई, जिसके अंतर्गत हम भारत में उपलब्ध सिंचाई के साधनों, सिंचित क्षेत्र, सिंचाई के लिए खोदी गई विभिन्न प्रकार की नहरें व बांध परियोजनाओं पर चर्चा करेंगे।
Unit-3 का तीसरा चैप्टर है सस्य प्रतिरूप में प्रादेशिक विभिन्नताएं, अर्थात भारत में अलग अलग प्रदेशों में कृषि का क्या प्रतिरूप है, उसमें क्या क्या विभिन्नताएं पाई जाती हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। Unit-3 का चौथा चैप्टर है हरित क्रांति, जिसके अंतर्गत हम भारत में हरित क्रांति का इतिहास, उसके पीछे क्या कारण रहे हैं, क्या समस्याएं हैं हरित क्रांति से संबंधित और उसके प्रभावों पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इस यूनिट का अगला चैप्टर है भारतीय कृषि की समस्याएं। इस चैप्टर के अंतर्गत हम भारत में कृषि से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उनका विस्तृत अध्ययन करेंगे। अगला चैप्टर है खनिज व ऊर्जा संसाधन, अर्थात भारत में पाए जाने वाले धात्विक अधात्विक खनिजों का विस्तृत अध्ययन किया जाएगा। साथ ही साथ भारत में पाए जाने वाले ऊर्जा संसाधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम, इलेक्ट्रिसिटी व परमाणु ऊर्जा आदि पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। इस प्रकार इस यूनिट के सभी छह चैप्टरों से परीक्षा में दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको एक प्रश्न करना अनिवार्य होगा। Unit-4 में कुल तीन चैप्टर हैं, जिसमें से पहला चैप्टर है निर्माण उद्योग, जिसके अंतर्गत हम भारत में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के उद्योगों, उन उद्योगों का स्थानीयकरण के क्या कारण हैं, उन पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ लौह व इस्पात उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग, चीनी वस्त्र उद्योग, पेट्रो रसायन उद्योग आदि पर विस्तार से चर्चा करेंगे और साथ ही साथ भारत में पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के औद्योगिक प्रदेशों पर भी विस्तृत चर्चा की जाएगी। Unit-4 का दूसरा चैप्टर है परिवहन और संचार के साधन। इस चैप्टर के अंतर्गत हम भारत में पाई जाने वाली सड़क, रेल व जल मार्ग तथा वायु मार्ग के विस्तार और उसकी वृद्धि पर भी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ भारत में पाए जाने वाले समुद्री पतन और पाइपलाइन पर भी विस्तार से चर्चा होगी। Unit-4 का लास्ट और तीसरा चैप्टर है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, जिसके अंतर्गत भारत का विदेशी व्यापार की संरचना, उसकी दिशा, व्यापार संतुलन तथा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की मुख्य विशेषताओं पर विस्तार से चर्चा की जाएगी। Unit-4 के इन तीनों चैप्टर से परीक्षा में दो प्रश्न पूछे जाएंगे, जिनमें से एक प्रश्न करना अनिवार्य होगा। थ्योरी पेपर के बाद आइए Practical Paper के सिलेबस पर भी विस्तार से चर्चा करते हैं। Practical Paper का नाम है मानचित्र और मापक। इस Practical Paper में आप पांच चैप्टर पढ़ेंगे, जिसमें पहला चैप्टर है मानचित्र कला का परिचय। इस चैप्टर के अंतर्गत आप मानचित्र कला की प्रकृति, उसका विषय क्षेत्र और मानचित्र कला की प्रकृति विज्ञान की है या फिर कला विषय की है, इसके रूप में आप इसको समझने का प्रयास करेंगे। इस पेपर का दूसरा चैप्टर है मानचित्र और इसके प्रकार, जिसके अंतर्गत आप मानचित्र का अर्थ, उसकी परिभाषा और मानचित्र के आवश्यक तत्व, मानचित्रों का वर्गीकरण, इसका क्या महत्व है हमारे लिए आदि पर विस्तार से चर्चा की जाएगी।
इस पेपर का तीसरा चैप्टर है मानचित्र मापनी, जिसके अंतर्गत हम मानचित्र पर मापनी को प्रदर्शित करने की विभिन्न विधियों के बारे में जानेंगे तथा कथनात्मक मापक से प्रदर्शक भिन्न में मापक को कैसे चेंज किया जाता है उसके बारे में जानेंगे और साथ ही साथ विभिन्न एक्सरसाइज के माध्यम से हम रैखिक मापक, तुलनात्मक मापक और विकर्ण मापक को बनाना भी सीखेंगे। इस पेपर का अगला चैप्टर है मानचित्रों पर दूरियों व क्षेत्रफलों का मापन, जिसके अंतर्गत हम रोटामीटर, प्लेनीमीटर आदि यंत्रों का प्रयोग करके किस प्रकार मानचित्रों पर दूरियों व क्षेत्रफलों को मापा जाता है इसके बारे में सीखेंगे और जानेंगे। इस पेपर का पांचवा चैप्टर है मानचित्रों का विवर्धन और लघुकरण, जिसके अंतर्गत हम वर्ग विधि, समत्रिभुज विधि, पेंटाग्राफ, एडोग्राफ, समानुपाती कंपास, फोटोग्राफिक विधियां आदि विधियों का प्रयोग करके मानचित्रों को कैसे छोटा और बड़ा किया जाता है इसके बारे में जानेंगे। थ्योरी पेपर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों की सूची यहाँ स्क्रीन पर दिखाई गई है, जिनमें से आप कुछ पुस्तकें परचेज कर सकते हैं या खरीद सकते हैं और अन्य पुस्तकें आप लाइब्रेरी से अरेंज कर सकते हैं। यहाँ स्क्रीन पर प्रैक्टिकल पेपर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकों की सूची दी गई है, जिसमें से दूसरी बुक एफ जे बॉन्कहाउस द्वारा रचित है। यह पुस्तक ऑनलाइन फ्रीली अवेलेबल है पीडीएफ फॉर्मेट में, इसे आप नेट से डाउनलोड कर सकते हैं।